Hello everyone, welcome you all. आज का हमारा MSc का टॉपिक है synthesis of three membered ring. इस वीडियो के अंदर हम 3 membered ring के सिंथेसिस की बात करने वाले हैं, जिसके अंदर हम अलग-अलग मेथड देखेंगे कि किस तरीके से हम 3 membered ring का सिंथेसिस कर सकते हैं। और इससे पहले वाली वीडियो के अंदर जहां पर हमने ring synthesis का इंट्रोडक्शन देखा था, वहां पर भी हमने 3, 4, 5 और 6 membered rings का छोटा सा ओवरव्यू भी डिस्कस किया था। तो अगर आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो उस वीडियो को भी जरूर देखिए। तो आज का हमारा टॉपिक है synthesis of 3 membered ring. यहाँ पर हम 3 membered ring के सिंथेसिस को डिस्कस करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले हम एक छोटा सा इंट्रोडक्शन देख लेते हैं 3 membered ring के बारे में। तो ये जो 3 membered ring कंपाउंड होते हैं वो काइनेटिकली स्टेबल होते हैं, लेकिन थर्मोडायनेमिकली अनस्टेबल होते हैं। यहाँ पर आपको इनका इजी डिस्कनेक्शन देखने को मिलेगा क्योंकि इनके अंदर हाई रिंग स्ट्रेन पाया जाता है। हाई रिंग स्ट्रेन होने की वजह से ये रिंग ओपनिंग रिएक्शन की तरफ काफी ज्यादा रिएक्टिव होते हैं, जिसकी वजह से आपको इनके अंदर इजीली डिस्कनेक्शन देखने को मिल जाता है। इसके बाद में अगर हम बात करें इसके सिंथेसिस की, तो सिंथेसिस के अंदर आपको जो मैकेनिज्म देखने को मिलेगा वो होगा कंसर्टेड मैकेनिज्म। कंसर्टेड मैकेनिज्म के अंदर जो बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है और जो ब्रेकडाउन होता है वो दोनों आपको सेम ही सिंगल स्टेप के अंदर देखने को मिल जाता है। तो इसी तरीके के मैकेनिज्म को हम बोलते हैं कंसर्टेड मैकेनिज्म। तो ये थी कुछ बातें 3 membered ring को लेकर। अब हम बात कर लेते हैं इसके सिंथेसिस की। 3 membered ring के सिंथेसिस के अंदर हमारा जो सबसे पहला एग्जांपल है उसके अंदर हम लेते हैं अनसैचुरेटेड 6 membered कंपाउंड और इसकी रिएक्शन हम करवाते हैं डाई एजोमीथेन के साथ में, और साथ में यहाँ पर हम करते हैं इसकी हीटिंग, जिसके बाद में आपको इस तरीके का कंपाउंड देखने को मिलता है। और इस कंपाउंड के अंदर आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पर 3 membered ring का फॉर्मेशन हुआ है। तो ये है हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल जिसके अंदर हमने क्या किया है, यहाँ पर हमने एल्कीन से 3 membered ring का फॉर्मेशन किया है। तो अब ये रिएक्शन किस तरीके से होती है, अब हम इसका मैकेनिज्म भी देख लेते हैं। तो इसके मैकेनिज्म के अंदर क्या होता है, हम यहाँ पर लेते हैं सी एच टू एन टू यानी कि डाई एजोमीथेन। तो ये जो डाई एजोमीथेन है इसके अंदर आपको कॉन्जुगेशन देखने को मिलेगा और इस कॉन्जुगेशन के अंदर क्या होता है, ये जो डबल बॉन्ड है उसका एक बॉन्ड आ जाता है सी एच टू के ऊपर और यहाँ पर इस सी एच टू के ऊपर आ जाता है नेगेटिव चार्ज और यहाँ पर नाइट्रोजन पर है पॉजिटिव चार्ज। अब ये जो दूसरे वाला नाइट्रोजन है जिसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, ये नेगेटिव चार्ज इधर की तरफ शिफ्ट हो जाएगा और आपको कुछ इस तरीके की स्ट्रक्चर देखने को मिलेगी। अब ये स्पीसीज हमें देगी कार्बिन और ये जो कार्बिन है ये आगे जाके इस 6 membered ring के साथ में रिएक्शन करेगा और यहाँ पर शो करेगा कंसर्टेड मैकेनिज्म। कंसर्टेड मैकेनिज्म होने के बाद में आपको यहाँ पर 3 membered ring का फॉर्मेशन होता हुआ दिखाई देगा। तो ये था हमारा पहला एग्जाम्पल जिसके अंदर हमने देखा कि किस तरीके से हमने एक 6 membered ring के साथ में 3 membered ring को जनरेट किया है with the help of diazomethane. इसके बाद में हम बात करते हैं हमारे सेकंड एग्जाम्पल की और सेकंड एग्जाम्पल के अंदर हम यहाँ पर लेंगे epoxide. सबसे पहले हम इसका डिस्कनेक्शन देखेंगे, then इसका सिंथेसिस देखेंगे। तो डिस्कनेक्शन के अंदर हमने epoxide का डिस्कनेक्शन करवाया है और यहाँ पर डिस्कनेक्ट किया है कार्बन और ऑक्सीजन के बीच का बॉन्ड।
तो आपको कुछ इस तरीके से इस डिस्कनेक्शन का प्रोडक्ट देखने को मिलेगा। ये है सिंथेटिक इक्विवेलेंट और अब हम इनका यूज करेंगे सिंथेसिस के अंदर। लेकिन आपको ये भी देखना है कि ये जो रिएक्शन है, इस पर्टिकुलर रिएक्शन के अंदर हमने ये जो दोनों कार्बन ऑक्सीजन के बॉन्ड है, इन दोनों को यहाँ पर ब्रेक किया है, जिसके बाद में आपको जो दूसरी स्पीसीज देखने को मिलेगी वो है पर एसिड। तो हम बात कर रहे हैं अब इसके सिंथेसिस की। इसके सिंथेसिस के लिए हम ये वाली स्पीसीज लेंगे और इस स्पीसीज की रिएक्शन करवाएंगे एम सी पी बी ए के साथ में। एम सी पी बी ए का मतलब है मेटाक्लोरो परऑक्सीबेंजोइक एसिड। और ये क्या काम करता है, ये ऑक्सी इंसर्शन का काम करता है, यानी कि ये क्या करेगा, ये इस एल्कीन के साथ में एक ऑक्सीजन एटम का इंसर्शन कर देगा, जिसके बाद में आपको इस तरीके का epoxide का फॉर्मेशन होता हुआ दिखाई देगा। तो ये था हमारा दूसरा एग्जाम्पल जिसके अंदर हमने क्या किया है, जिसके अंदर हमने epoxide रिंग का फॉर्मेशन किया है, जो कि एक 3 मेंबर रिंग होती है। इसके बाद में अगला जो हमारा पॉइंट है वो ये बोलता है कि जो डिस्कनेक्शन होता है उस डिस्कनेक्शन के अंदर हम एक ही कार्बन और ऑक्सीजन बॉन्ड को भी डिस्कनेक्ट करवा सकते हैं। जैसा कि अभी हमने इस एग्जांपल के अंदर देखा था, इस एग्जांपल के अंदर हमने दोनों कार्बन और ऑक्सीजन के बॉन्ड को डिस्कनेक्ट किया था, जबकि कुछ ऐसी रिएक्शन भी होती है जिसके अंदर हम सिर्फ एक सिंगल कार्बन ऑक्सीजन के बॉन्ड को डिस्कनेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए अब हम वो वाली भी रिएक्शन देख लेते हैं। तो ऐसी रिएक्शन जिसके अंदर हमें एक सिंगल कार्बन और ऑक्सीजन बॉन्ड को डिस्कनेक्ट करना होगा, उसके अंदर क्या होता है, उसके अंदर हेलो अल्कोहल बनता है एज ए इंटरमीडिएट, जिसके बाद में क्या होता है, इस हेलो अल्कोहल के अंदर कार्बन कार्बन डिस्कनेक्शन देखने को मिलेगा और उसके बाद में बनता हुआ दिखाई देगा अल्फा हेलोकीटोन। और ये जो अल्फा हेलोकीटोन होता है ये एक अच्छा स्टार्टिंग मटेरियल होता है। तो जब हमें सिंथेसिस करवाना होगा तो वहां पर क्या होता है, ये एक अच्छा स्टार्टिंग मटेरियल बिहेव करता है। तो चलिए अब हम इस रिएक्शन को भी देख लेते हैं। हमारे पास है ये सब्स्टिट्यूटेड epoxide रिंग, जिसके अंदर हम करवाएंगे कार्बन और ऑक्सीजन बॉन्ड का डिस्कनेक्शन, जिसके बाद में आपको कुछ इस तरीके की स्पीसीज देखने को मिलती है और इसे हम बोलते हैं हेलो अल्कोहल। अब इस हेलो अल्कोहल के अंदर क्या होगा, ये वाला जो बॉन्ड है ये वाला बॉन्ड ब्रेक होगा, जो कि है कार्बन कार्बन का बॉन्ड। तो यहाँ पर ये जो कार्बन कार्बन का बॉन्ड है ये डिस्कनेक्ट होता हुआ दिखाई देगा और आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके के सिंथोन देखने को मिलेंगे। अब ये जो सिंथोन होते हैं वो अनस्टेबल होते हैं। अब ये जो दोनों सिंथोन है ये अपने अपने सिंथेटिक इक्विवेलेंट के अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं। तो ये वाला जो सिंथोन है ये कन्वर्ट हो जाता है अल्फा हेलोकीटोन के अंदर और ये वाला सिंथोन कन्वर्ट हो जाता है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के अंदर। तो ये था हमारा थर्ड एग्जाम्पल जिसके अंदर हमने देखा कि हम एक सिंगल कार्बन ऑक्सीजन का जो बॉन्ड है उसे भी ब्रेक करवा सकते हैं। अब हम बात करते हैं इस पर्टिकुलर डिस्कनेक्शन के सिंथेसिस की। तो सिंथेसिस के लिए हम शुरुआत करते हैं अल्फा हेलोकीटोन के साथ में। अल्फा हेलोकीटोन रिएक्ट करेगा इस ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ में, यानी कि जो दूसरा हमारा सिंथेटिक इक्विवेलेंट था उसके साथ में, और आपको इस तरीके की स्पीसीज देखने को मिलेगी जिसे हम बोलते हैं हेलो अल्कोहल। अब ये हेलो अल्कोहल क्या करेगा, यहाँ पर से एक एच एक्स का मोल रिमूव कर देगा और आपको कुछ इस तरीके का 3 मेंबर कंपाउंड देखने को मिलता है। और ये जो कंपाउंड है इस कंपाउंड के अंदर आपको देखने को मिल रहा है कि ये जो 3 मेंबर रिंग है उसका सिंथेसिस हो रहा है। तो ये था हमारा थर्ड एग्जाम्पल। इसके बाद में हमारा जो फोर्थ एग्जाम्पल है उसके अंदर हम बोलते हैं कि जो epoxide है उसे हम सिंथेसाइज कर सकते हैं मिथाइलिन इंसर्शन के द्वारा। और ये जो मिथाइलिन इंसर्शन है ये हम करवा सकते हैं अगर हम यहाँ पर कार्बोनिल के साथ में सल्फर हेलाइड का यूज करें।
तो यहाँ पर है हमारा कार्बोनिल कंपाउंड जिसकी रिएक्शन हम करवाते हैं सल्फर हेलाइड के साथ में। तो यहाँ पर क्या होता है, ये जो ऑक्सीजन है ये बॉन्ड अपनी तरफ शिफ्ट कर लेगा, इस कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। और ये जो सल्फर हेलाइड है यहाँ पर आपको सी एच टू पर नेगेटिव चार्ज देखने को मिलता है और सल्फर पर पॉजिटिव चार्ज। तो ये जो नेगेटिव चार्ज है इस पॉजिटिव चार्ज के साथ में जाकर बॉन्ड बना लेगा और आपको कुछ इस तरीके की स्पीसीज देखने को मिलेगी। फिर इसके बाद में क्या होता है, ये जो बॉन्ड है ये यहाँ से ब्रेक हो जाता है, आपको ये वाली जो स्पीसीज है वो यहाँ से रिमूव होती हुई दिखाई देगी और हमारा जो फाइनल प्रोडक्ट बनेगा वो होगा थ्री मेंबर कंपाउंड। तो आपने देखा कि हमने किस तरीके से सल्फर हेलाइड को यूज करते हुए भी थ्री मेंबर कंपाउंड का फॉर्मेशन किया है। अब हम ये जो रिएक्शन है इसका रेट्रोसिंथेसिस भी देख लेते हैं। तो रेट्रोसिंथेसिस के अंदर हम यहाँ पर ले रहे हैं epoxide जो कि हमारा टारगेट मॉलिक्यूल है, और इस टारगेट मॉलिक्यूल के अंदर जब आप यहाँ पर डिस्कनेक्शन अप्लाई करोगे तो आपको यहाँ पर, अ, जो सिंथेटिक इक्विवेलेंट्स देखने को मिलेंगे वो ये दो सिंथेटिक इक्विवेलेंट देखने को मिलेंगे, जिसके अंदर आपको एक देखने को मिलेगा कार्बोनिल कंपाउंड और दूसरा होगा सल्फर हेलाइड। और इन दोनों की हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, वापस से इसका फॉर्मेशन कर सकते हैं। और इसका फॉर्मेशन किस तरीके से किया था ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं। इसके बाद में हमारा जो अगला पॉइंट है वो है डिस्कनेक्शन ऑफ साइक्लोप्रोपिल कीटोन। यहाँ पर हम देखेंगे कि किस तरीके से हम साइक्लोप्रोपिल कीटोन का डिस्कनेक्शन करवाते हैं, लेकिन इसके लिए हमें क्या है, कार्बिन की जरूरत पड़ेगी और इस कार्बिन के लिए हमारे पास एक रिएजेंट होना चाहिए जो कि हमें ये कार्बिन दे सके। तो इसके लिए हम यहाँ पर यूज करेंगे डाई एजो कीटोन जो कि बनता है एसिल क्लोराइड और डाई एजोमीथेन की रिएक्शन से। यहाँ पर जो हमारा डिस्कनेक्शन है उसके अंदर हम लेते हैं यहाँ पर साइक्लोप्रोपिल कीटोन जो कि हमारा टारगेट मॉलिक्यूल है। जब हम इसका डिस्कनेक्शन करवाते हैं तो आपको इस तरीके से दो स्पीसीज देखने को मिलेगी, यहाँ पर है एल्कीन और, और दूसरी है कार्बिन स्पीसीज। और ये जो कार्बिन स्पीसीज है इनके जो सिंथेटिक इक्विवेलेंट होंगे वो ये दोनों होंगे, यानी कि यहाँ पर है ये एसिड क्लोराइड और यहाँ पर है ये डाई एजोमीथेन। तो जब हम इस टारगेट मॉलिक्यूल का सिंथेसिस करेंगे तो सिंथेसिस के लिए हम शुरू में लेंगे एसिड क्लोराइड और डाई एजोमीथेन। तो जब ये दोनों रिएक्ट करेंगे तो हमें यहाँ पर देंगे कार्बिन। तो ये जो कार्बिन है ये बाद में आगे जाके एल्कीन से रिएक्ट करेगी और आपको यहाँ पर थ्री मेंबर कंपाउंड का फॉर्मेशन होता हुआ दिखाई देगा, जो कि हमारा पर्टिकुलर मॉलिक्यूल है वो है साइक्लोप्रोपिल कीटोन। इसके बाद में हमारा जो अगला पॉइंट आता है वो है डिस्कनेक्शन ऑफ साइक्लोप्रोपेन। यहाँ पर हम साइक्लोप्रोपेन का डिस्कनेक्शन करवाएंगे तो उसके लिए हम सबसे पहले रेट्रोसिंथेसिस देखेंगे और उसके बाद में सिंथेसिस देखेंगे। तो रेट्रोसिंथेसिस के लिए लेते हैं हम ये सब्सटीट्यूट साइक्लोप्रोपेन जिसकी जिसका हम डिस्कनेक्शन करवाएंगे और आपको इस तरीके की स्पीसीज देखने को मिलेगी। तो ये जो एल्कीन वाली स्पीसीज है ये तो एज इट इज रहेगी, लेकिन ये जो कार्बिन वाली, तो आपको पता है ये जो कार्बिन होता है ये एज ए इंटरमीडिएट होता है और बहुत ही अनस्टेबल होता है। तो इसके लिए हमें क्या है, एक रिएजेंट की जरूरत पड़ेगी जो कि इस कार्बिन को जनरेट कर सके। तो उसके लिए हम यहाँ पर जो रिएजेंट लेते हैं वो लेते हैं हम साइमन स्मिथ रिएजेंट। और ये जो साइमन स्मिथ रिएजेंट है वो बेसिकली होता क्या है, वो होता है आयोडोमिथाइल जिंक आयोडाइड। और ये जो आयोडोमिथाइल जिंक आयोडाइड है इसका फॉर्मेशन होता है डाई आयोडोमिथेन और जिंक कॉपर एलोय के साथ में। जब ये दोनों कंपाउंड रिएक्ट करेंगे तो वहां पर जनरेट होता है आयोडोमिथाइल जिंक आयोडाइड, जिसे हम बोलते हैं साइमन स्मिथ रिएजेंट। और ये जो साइमन स्मिथ रिएजेंट है ये यूज होता है कार्बिन के जनरेशन के लिए। तो यहाँ पर क्या करेगा, ये जो साइमन स्मिथ रिएजेंट है ये कार्बिन को जनरेट करेगा जब हम इसका सिंथेसिस करवाएंगे।
तो यहाँ पर जो सिंथेसिस है वो शुरू होने वाले हैं इन दोनों कंपाउंड से, जिसके बाद में ये दोनों कंपाउंड आपस में रिएक्शन करके हमें देने वाले हैं आयोडोमिथाइल जिंक आयोडाइड, जिसे हम बोलेंगे साइमन स्मिथ रिएजेंट। और ये जो साइमन स्मिथ रिएजेंट है ये क्या करेगा, यहाँ पर कार्बीन का जनरेशन करेगा और इस कार्बीन के फॉर्मेशन के बाद में ये जो कार्बीन है ये जाकर रिएक्ट करेगा इस एल्केन वाली स्पीसीज के साथ में, जिसके बाद में आपको यहाँ पर 3 मेंबर रिंग का फॉर्मेशन होता हुआ दिखाई देगा। तो ये था आज का हमारा वीडियो जहाँ पर हमने 3 मेंबर रिंग के सिंथेसिस के बारे में काफ़ी सारी बातें जानी। तो ये था आज का हमारा वीडियो। इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो please like share and subscribe कीजिए। Thank you.